तो दोस्तों गुड़ल में हम काफी सारे फर्टिलाइजर डालते हैं फिर भी इसमें फ्लावरिंग नहीं होती क्या आपके यहां ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता है कि आप सब कुछ ट्राई कर चुके हैं आपने वर्मी कंपोज भी दिया आपने अधर लिक्विट फर्टिलाइजर भी दिया फिर भी आपके यहां फ्लावरिंग नहीं हो रही या फिर कलिया तो आ रही है मगर वो खिलती नहीं है गिर जाती है यह सब प्रॉब्लम का एक सोलूशन है आपके यहां पे अगर प्लांट में न्यूट्रिशन की कमी होती है यानि की जो बेजिक न्यूट्रिशन है वो तो आप और्गेनिक केया केमिकल दे देते हैं मगर जो इसको माइक्रो न्यूट्रिशन की कमी होती है उसके कारण कलिया गिर जाती है तो आपको पता नहीं चल microphone nutrition की कमी को कैसे پورा कर सकते हैं तो दोस्तो आप जब mustard cake देते हैं इसमें भी microphone nutrition होते हैं मगर master cake हम summer में नहीं दे पाते क्योंकि वो गरम होता है इसलिए हमें कुछ thanda fertilizer अबी इस गर्मी के time देना पड़ेगा जिसमें micron nutrition हो और दूसरे भी nutrition हो जो हमारे प्लांट को चाहिए और वो खिलने लगे तो देखिए मेरे इस गुढ़ल के प्लांट में काफी सारी कलिया आई हुई है तो मैं आज बताने वाली हूँ कि मेरे यहां पे ऐसा क्यों है तो सबसे पहले दोस्तों मैंने पानी लिया है पूरा बकेट फरके अगर आपके यहां कम प्लांट है तो आप एक लीटर पानी में आट और दस बुंदिशकी डालके आप इसको दे सकते हो अगर मेरे यहां प्लांट जादा है तो मैं यह पूरे बकेट में पूरा ढकन भर सीवीट फर्टिलाइजर डाल दूगी तो हाँ दोस्तों मैं बात कर रही हूँ seaweed fertilizer के बारे में तो seaweed के फाइदे आपने सुने ही होगे काफी सारे फाइदे हैं ये समुदरी जो वो होता है ये समुदरी घास से और समुदर में जो भी घास वगेरा उखती है उससे बनता है तो यह totally organic है इससे आपको plant को कोई भी नुक्षान नहीं होता और इसमें काफी सारे micronutrition होते हैं जिससे हमारे plant की growth, दूगनी और तिगनी बढ़ जाती है और अगर आप furl और full वाले plant लगाए हैं तो इससे आपके plant में अगर full वाले हैं तो full की size बढ़ जाएगी उसकी अगर smell वाले हैं तो smell भी बढ़ जाएगी तो इसके काफी सारे दोस्तों फाइदे हैं आपने काफी सारे वीडियो में देखा होगा तो मैं ज्यादा detail में नहीं जाओंगी मैं आज आपको वही बताने वाली हूँ कि अगर आपके plant में problem है तो उसका solution क्या है अगर seaweed के fertilizer के फाइदे आपको देखने हैं तो आप google भी कर सकते हैं तो दोस्तों देखिए मैं अपने सारे plant में ये दूँगी ताकि मेरे सबी plant healthy रहे तो आप देख सकते हैं मेरी छोटी सी बालकनी है 3x3 की मेरी बालकनी है फिर भी इसमें काफी vegetables और flowers के plant मैंने लगाया है तो सबी healthy है किसी में भी कुछ भी problem नहीं है जो flowering वाले flower देते हैं और जो सबजी के मैंने plant लगाया है वो सबजीया देते हैं तो अभी मैं दिखाऊंगी मैंने यहां मेरी बालकनी में लोकी के plant लगाया है तो देखिए यह मेरा टिकोमा का plant है परपल टिकोमा का तो इसमें भी कलिया आ रही है शाय nutrition नहीं मिलेंगे तो आपको हर वक्त change करके देना पड़ेगा याने कि हर 15 दिन में अलग-अलग fertilizer देंगे तो आपके पोते की सारी requirement पूरी हो जाएगी और वो सब healthy ग्रो करेंगे तो देखिए यह मेरी लोकी की बेल है यह देख सकते हैं यह लोकी मेरी छोटी अभी ग्रो कर रही है तो काफी सारी बेल मेरी फेली हुई है तो मुझे इस तरह से अलग-अलग nutrition इसको देना पड़ता है तो दोस्तो आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में अगर आपको seaweed fertilizer के related कुछ भी problem हो या कोई भी queries हो तो मुझे comment में जरूर लिखेगा और चैनल को subscribe करना दोस्तों मत भूलिएगा बाई